हेलो फ्रेंड्स, हम लोग आज सीखेंगे कि Rapipay का पासवर्ड फॉरगेट कैसे करें। अगर आप भूल गए हैं पासवर्ड या तो फिर आपके पासवर्ड जो बनाया हुआ है वो नहीं ले रहा है किसी कारण, तो उसको फॉरगेट कैसे करें। ठीक है, हर पोर्टल पे अलग अलग कुछ रिक्वायरमेंट होती है फॉरगेट करने की। यहाँ पे कुछ बेसिक रिक्वायरमेंट है और बहुत लोगों को नहीं पता है कि भाई मुझे फॉरगेट करना नहीं आता, क्योंकि हमारे जो भी रिटेलर डिस्ट्रीब्यूटर बनाए हुए हैं हमारे पैनल पे काम करते हैं, बहुत सारा फ़ोन करके पूछते हैं कि भाई मुझे बताओ कि फॉरगेट कैसे करें या तो फिर इसका क्या प्रोसेस होती है। ठीक है, तो सिंपल सी बात है, यार फॉरगेट की ऑप्शन पे जाएंगे। सबसे पहले आपको क्लिक करना होता है log in with RMN। RMN के मतलब क्या होता है, आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करते हो, तो क्लिक करने के बाद यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाता है फॉरगेट पासवर्ड का। ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे दो ऑप्शन मिलता है, एक तो OTP का, ये जो OTP का जो बेसिक ऑप्शन है ये काम नहीं करता उतना वर्क, लेकिन यहाँ पे एक मेल का जो ऑप्शन है ये प्रॉपरली काम करता है फॉरगेट करते समय। ठीक है, तो सपोज that mail के ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करते हो तो यहाँ पे जो है इंटर RMN, उसका मतलब होता है रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर डालने के लिए बोल रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे जो भी आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है मैं यहाँ डाल के जैसे ही ओके पे क्लिक करूँगा, ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे मैंने ओके पे जैसे ही क्लिक कर दिया, ओके पे क्लिक करने के बाद आपके एक registered email ID पे एक वेरिफिकेशन के लिए एक मेल करेगी कंपनी। ठीक है, वो मेल किस तरह से होता है ये भी बताता हूँ आपको। ठीक है, प्लीज वेल डाटा लोडिंग इस तरह का। और यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो मेल है देखने को मिल रहा है, यहाँ पे ओके करने के लिए बोल रहा है। ठीक है, तो ओके पे जैसे ही क्लिक करेंगे हमारा मेल आईडी पे मेल पहुंच गया होगा। अगर आप अभी तक वेरिफिकेशन नहीं किए हो तो कुछ इस तरह से मैसेज पहुंचेगा, मैं आपको दिखाता हूं। अगर आप वेरीफाई ऑलरेडी करके रखे हो तो किस तरह से, अभी जो ये मैंने ऑलरेडी वेरीफाई करके रखा है इसलिए मैं इस पैनल को अभी नहीं खोलूंगा, पहले दिखाता हूं कि अगर आप वेरीफाई नहीं करते उससे पहले किस तरह का मैसेज आता है। तो यहाँ पे कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, वेरीफाई मेल अकाउंट, यहाँ पे देखिए वेरीफाई मेल अकाउंट का ऑप्शन आया हुआ है और कंपनी ने यहाँ पे लिखा है dear Subhash Kumar Chaubey, rapipay.com receive your request, verify your email ID, if you did not request please ignore this mail. अगर आपके ईमेल आईडी सही नहीं है, अगर इस ईमेल आईडी को आप नहीं जानते तो इग्नोर भी कर सकते हो। ठीक है, उसके बाद अगर आप ये ईमेल आईडी आपका रियल है, आपका बनाया हुआ है, आप इसे जानते हो, तो वेरीफाई मेल पे जैसे ही क्लिक करोगे तो सक्सेसफुली देखने को वहाँ मिलेगा। सक्सेसफुली हो जाने के बाद आपके पास कुछ इस तरह का मेल आएगा। देखिए मेरे पास अभी जस्ट आया है, मैं इसे ओपन कर लेता हूँ।
अब यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलेगा, यहाँ पे आप देख सकते हो reset B2B account password, ठीक है। पहले तो वेरीफाई का था, जब तक आप वेरीफाई नहीं कर लेते हो तब तक ये आपको ऑप्शन नहीं मिलने का, देखने को नहीं मिलेगा रीसेट पासवर्ड का। आप रीसेट पासवर्ड पे जैसे ही क्लिक करोगे तो उसके बाद यहाँ पे एक आपको ब्राउजर पैनल पे लेके जाता है, ठीक है। यहाँ पे ब्राउजर पैनल पे आपको लेके जाता है, थोड़ा सा वेट करना है 5 से 10 सेकंड। जब यहाँ पे ब्राउजर पैनल पे आपको ले आता है तो यहाँ पे आपको बोल रहा है कि इंटर पासवर्ड और यहाँ पे बोल रहा है कंफर्म पासवर्ड। तो यहाँ पे जो है इंटर पासवर्ड पे आपको न्यू पासवर्ड जो बनाना चाहते हैं वही डालना है और कंफर्म पासवर्ड में सेम यहाँ पे डाल देना है और सबमिट पे आपको सिंपली क्लिक कर देना है। जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक करते हो आपका जो है पासवर्ड चेंज हो जाता है। मैं आपको इस सिर्फ डेमो दे रहा हूँ, मुझे पासवर्ड नहीं चेंज करना है, सिर्फ मैं आपको बता रहा हूँ कि पासवर्ड आपको कैसे चेंज करना है, सिंपल सी बात है। उसके बाद देखिए फ्रेंड्स, मैं Rapipay के पोर्टल पे जा रहा हूँ और Rapipay पोर्टल पे पासवर्ड फॉरगेट करने के बाद आपको क्या करना होता है, लॉग इन विथ RM पे क्लिक करना होता है, फर्स्ट लॉग इन, ठीक है। यहाँ पे आपको क्या करना होता है, इस जगह पे अपना मोबाइल नंबर डालना होता है, आपने जो पासवर्ड क्रिएट किया वो डालना होता है, ठीक है। और इसके बाद लॉगिन पे क्लिक कर देना होता है। लॉगिन पे जैसे ही क्लिक करते हो तो ये एमपिन सेंड करने के लिए बोलता है 6 डिजिट का। एमपिन सेट करने के बाद वहाँ पे सबमिट कर देना होता है। फिर उसके बाद आप एमपिन के थ्रू लॉगिन कर पाओगे, ठीक है। मैं यहाँ एमपिन के थ्रू लॉगिन कर लेता हूँ। ये फॉरगेट करने की प्रोसेस है। वीडियो थोड़ी लंबी बन जा रही है, माफ़ी चाहता हूँ और वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करने वाला हूं। तो फ्रेंड्स, अगर आप लोगों को पता चल गया कि फॉरगेट कैसे करना है और जो भी रिक्वायरमेंट होती है सारा कुछ मैंने बता दिया है। किसी को Rapipay के रिटेलर आईडी, डिस्ट्रीब्यूटर आईडी लेना है तो मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, बिल्कुल फ्री चल रही है। डिस्क्रिप्शन के नीचे नंबर दिया हुआ है, any time any more call कर सकते हो। बट एक रिक्वायरमेंट होती है मेरा खुद का कि भाई जो भी बंदा मुझसे कांटेक्ट करो वो काम करने वाला बंदा ही कांटेक्ट करना, ताकि मुझे भी और आपको भी अच्छा लगे, ठीक है। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।